नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। आगामी जून के महीने में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बड़ी बैठक bihar की राजधानी patna में होने जा रही है, जिसको लेकर अभी से ही तैयारियां शुरू कर दी गई है। और इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम को सफल बनाने की जिम्मेदारी खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ले ली है, जहां उन्होंने सरकार के आला अफसरों को आदेश जारी कर दिया है। आखिरकार ये बड़ी Meeting कब और कहां और किस उद्देश्य से होने जा रही है, जिसमें bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं, आखिर क्या है इसके पीछे की खिचड़ी, जानते हैं। दरअसल G20 समूह की बैठक patna में 22 और 23 जून को होगी। बैठक के लिए सम्राट अशोक कन्वेंशन केंद्र का चयन किया गया है। इस कार्यक्रम की तैयारियों को कला संस्कृति एवं युवा विभाग अंतिम रूप दे रहा है। बुधवार को मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने इसको लेकर बैठक की। इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए डेढ़ दर्जन से अधिक देशों के प्रतिनिधि भाग लेंगे। मिली जानकारी के अनुसार प्रतिनिधियों को patna समेत बोधगया, राजगीर और वैशाली जैसे जगहों के प्रमुख स्थलों का भ्रमण भी कराया जाएगा। मुख्य सचिव की अध्यक्षता में हुई बैठक में विदेश से आने वाले प्रतिनिधियों के स्वागत करने की तैयारी पर विस्तार से चर्चा हुई। निर्णय लिया गया कि पारंपरिक तरीके से प्रतिनिधियों का स्वागत किया जाएगा। मालूम हो कि G20 समूह अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग का एक प्रमुख मंच है। तो जैसा कि आपने सुना, patna में आगामी 22 और 23 जून को एक बेहद बड़ा कार्यक्रम होने जा रहा है और ये कार्यक्रम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में होगी। G20 समूह की बैठक bihar की राजधानी patna में होने जा रही है, जिसको लेकर तमाम तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है और इसकी जिम्मेदारी bihar सरकार की कला संस्कृति एवं युवा विभाग को मिली है, जो इस पूरे कार्यक्रम को अंतिम रूप देगा। जगह का चयन हो चुका है जो सम्राट अशोक कन्वेंशन हॉल रखा गया है। और इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार चाहते हैं कि इस कार्यक्रम में किसी प्रकार की कोई चूक या गड़बड़ी ना हो, आ, किसी भी प्रकार का कोई खेद ना प्रकट करना पड़े, जिसको लेकर तैयारियां शुरू हो चुकी है, आदेश जारी हो चुका है। और bihar के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने इसको लेकर बैठक बुलाई, जहां विदेश से आने वाले खासतौर पर प्रतिनिधियों का किस तरीके से स्वागत किया जाएगा, किस तरीके से ख्याल रखा जाएगा ताकि bihar राज्य का नाम हो सके, ये कार्यक्रम सफल हो सके, इसको लेकर बैठक करने के बाद निर्देश जारी किया है। और इतना ही नहीं, राजधानी patna में G20 समूह की बैठक के बाद उन्हें bihar की संस्कृति से वाकिफ कराया जाएगा, bihar के हेरिटेज से वाकिफ कराया जाएगा, और जिसको लेकर उन्हें बोधगया और राजगीर जैसे जगहों का भ्रमण कराया जाएगा और बताया जाएगा कि bihar राज्य में कितनी खूबसूरती है, bihar राज्य किस तरीके से खुद को देश और दुनिया में स्थापित करता है और यहाँ की हेरिटेज क्या है, उसको लेकर जून महीने में होने वाले कार्यक्रम को लेकर तैयारियां शुरू हो गई है। अब देखने वाली बात यह है कि जब 22 और 23 जून को इस बड़े कार्यक्रम का आयोजन होता है तो ये कितना सफल हो पाता है और राज्य सरकार की कवायद कितनी रंग लाती है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही है। कई खबरों के लिए हमारे साथ बनी रही News4Nation में। नमस्कार।